Hello everybody, welcome to Unacademy. मैं Nikhil Goel आप सभी का स्वागत करता हूं अपने अनअकैडमी परिवार पर। उम्मीद आपकी खुशहाली की और लाइफ को आप लोग सेलिब्रेट करके अच्छे से जी रहे होंगे। सो, मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इस सेशन में मैं जो है railway engineering आप सभी को पढ़ाने वाला हूं और बेहतरीन तरीके से railway engineering समझने वाले हैं। हाल ही में पिछले दो दिन से हमारा लेक्चर नहीं हो पा रहा था क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब थी। भाई अब ठीक है तो डेली लेक्चर होगा, अपना बढ़िया तरीके से लेक्चर करेंगे। तो आज के सेशन में आप लोगों को मज़ा आने वाला है क्योंकि मैं बताऊं आज के सेशन में पहली बात तो आप लोगों को railway engineering जो भी पढ़ाऊंगा उसके साथ साथ उसकी प्रैक्टिस भी होगी। मींस आज के सेशन में मैं आप लोगों को 20 से 30 क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा। जितना भी हम लोगों ने अभी तक पढ़ा है उसका रिवीजन हो जाएगा और आप लोगों को समझ आ जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, so that you can go through the content as well. और मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, डेली रात को नौ बजे क्लास हो रही है तो जिन भी बच्चों को railway engineering पढ़ना है, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, you can share it with your friends also, so that वो भी पढ़ सके। क्योंकि मेरी इतनी गारंटी है कि railway engineering इस कंटेंट के साथ और इस स्ट्रेटजी के साथ शायद आपको यूट्यूब पर नहीं पढ़ाई गई है। क्या कंटेंट, क्या स्ट्रेटजी, मैं आप लोगों को जेई और एई दोनों का लेकर चल रहा हूं। मैं सिर्फ जेई का नहीं ले रहा, मैं जेई और एई दोनों लेवल का लेकर चल रहा हूं। और बेसिकली जो रेलवे के पेपर होते हैं, रेलवे एग्जाम्स होते हैं, उनमें railway engineering बेहतरीन पूछी जाती है और मैं उसी का कंटेंट लेकर आ रहा हूं, उसी पर फोकस कर रहा हूं ताकि every exam will be going to clear by us. Got it? तो मतलब अच्छा कंटेंट है, आप लोग भी आ सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं ताकि वो लोग भी यहाँ पर जुड़े और हमारे इस चैनल को देख सके। बाय the way मैं आपको बताना चाहता हूं प्यारे दोस्तों कि अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर मैं आप सभी के लिए प्लस कोर्स लाया हूं। प्लस कोर्स में क्या होता है, प्लस कोर्स में आप लोगों को स्पेशल डेडिकेटेड Teachers मिलते हैं और जिस teacher का जो सब्जेक्ट होता है वो वो चीज पढ़ाता है। पर्टिकुलर टाइम पीरियड में सारी चीजें होती हैं, हर चीज स्ट्रक्चर्ड रहती है। टेस्ट सीरीज फ्री मिलती है, नोट्स फ्री मिलते हैं, डेली लाइव लेक्चर होते हैं, इवन लाइव डाउट सॉल्व करे जाते हैं। मतलब जो आप लोगों को तैयारी करने के लिए जिस जिस चीज की जरूरत होती है वो सब प्लस कोर्स में लिया जाता है। एक बार ही कॉस्ट देनी होती है और वो भी बहुत ज्यादा नहीं है। उसके बाद आपको किसी चीज का पैसा नहीं देना, चाहे वो टेस्ट सीरीज हो, चाहे वो नॉन टेक्निकल हो, चाहे वो टेक्निकल हो। और इंडिया के जितने टॉप एडुकेटर्स है सब पढ़ाते हैं, ठीक है। तो प्लस कोर्स इंट्रोड्यूस कर चुका हूं मैं और मेरी टीम आप लोगों को टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों पढ़ा रहे हैं। तो जब भी आप लोग प्लस कोर्स लो, पेमेंट करते टाइम नीचे ऑप्शन आता है हैव अ रेफरल कोड, तो वो कोड में आप लोगों को NGLIVE लगाना है। It will give you ten percent discount. Yes, It will give you 10% discount and also this code can be apply for any of the field, whether it is SSC JE GATE, whether IIT, whether classes academic, uh, 9, 10th, 11th, 12th, कोई भी आपका जान पहचान का हो उसको भी 10% का डिस्काउंट मिल सकता है अगर ये कोड लगाता है, ठीक है। दूसरी बात सुनो कि आप लोग प्लस कोर्स में क्यों आओगे, मैं एक छोटी सी बात आपको बताना चाहता हूं। क्योंकि क्या होता है कि स्टूडेंट्स को जनरली एक तो स्ट्रेटेजी नहीं मिल पाती, स्टूडेंट्स को गाइडेंस नहीं मिल पाती और स्टूडेंट्स को वो माहौल नहीं मिल पाता। One of the major thing is माहौल। मैं आपको अपनी पर्सनल बात बताऊं, मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम है और 98% स्टूडेंट्स के साथ यही प्रॉब्लम होती है, माहौल नहीं मिलता। माहौल क्या होता है? माहौल वो होता है जिसको देखकर आपका पढ़ने का मन करता है। अगर आप लोगों को सही गाइडेंस मिल रही है, आप लोगों को रास्ता दिखाया जा रहा है, आपको मंजिल की पिक्चर दिखाई जा रही है, तो जाहिर सी बात है कि आप उस मंजिल तक जाना चाहोगे। तो वो, वो जो मेजर चीज है ना, that is called environment, and one of the beautiful environment is given to you in the plus course. That's why I will advise each and every student that cost is not so high. एक साल की आप लोगों को 5400 रुपए की कॉस्ट पड़ती है, और उसमें भी मैं आपको बताऊं, ये आपको ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। मतलब ईएमआई क्या होती है, मंथली इंस्टॉलमेंट पे दो, 450 रुपए महीने का कोर्स पड़ता है। मेरे अकॉर्डिंग कोर्स आसान है, सस्ता है, अफोर्डेबल है, तो जो भी स्टूडेंट लेना चाहता है, तैयारी करना चाहता है तो ले सकता है। ये नहीं कहूंगा कि लो, ले सकता है। और ये कोड जरूर लगाना क्योंकि वैसे 6000 का है, ये 5400 कोड लगाने के बाद ही पड़ता है, ठीक है। चलिए अपना रेलवे स्टार्ट करते हैं। Now ladies and gentleman, in the last session what we have discussed, एक बारी हम उस लास्ट सेशन वाले पे थोड़ा सा गौर फरमा लेते हैं ताकि हम लोगों को याद हो जाए कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था। उससे पहले प्लीज मुझे थम्स अप करके एक बार ये बता दो, सब कुछ क्लियर आ रहा है, आवाज क्लियर है आप लोगों तक, कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही है? चले चले, बहुत बढ़िया। अभी मैं आपको बताना चाहता हूं लेडीज एंड जेंटलमैन कि लास्ट सेशन में हम लोगों ने अपना स्लीपर स्टार्ट तो कर दिया था, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स के कारण वो कंप्लीट नहीं हो पाया था। तो अभी बात आती है, हम लोगों ने देख लिया था स्लीपर क्या होता है, स्लीपर के फंक्शन क्या होते हैं वो भी देख लिया था। तो ये कुछ नोट्स है, मैं आप लोगों के लिए जानकर लाया हूं कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सको, और स्क्रीनशॉट ले लेना प्यारे दोस्तों, क्योंकि आपके नोट्स हैं डायरेक्ट एग्जाम में इनमें से आता है, ठीक है। सिमिलरली बात करते हैं यहां से कि उसके बाद हम लोगों ने रिक्वायरमेंट के बारे में तो ज्यादा नहीं पढ़ा था और आप लोगों को भी कोई ऐसा ध्यान नहीं देना है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मेजर थिंग आती है स्लीपर डेंसिटी, ये समझकर चलना एक छोटा सा टॉपिक है, उसको क्लियर करते हैं, ठीक है। तो स्लीपर डेंसिटी क्या होता है, देखो एक छोटा सा कंसेप्ट आता है, आप लोगों को पता है एक रेल लेंथ का मतलब क्या होता है? Do you know what is the rail length? Rail length का मतलब होता है कि जो एक पटरी होती है, भाई आपको पता है वो एक किलोमीटर की जो ट्रैक है वो अलग-अलग छोटे-छोटे हिस्सों को जोड़कर बनाई गई है और वो हिस्से आपस में जुड़ते हैं with the help of fish plate. मैं आप लोगों को एक पिक्चर दिखाऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में और पूरा कंसेप्ट समझाऊंगा कि फिश प्लेट क्या होती है, ठीक है। तो अभी बात आती है यहां से, रेल लेंथ का मतलब होता है लेंथ ऑफ वन रेल, और ये मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में ही पढ़ाया था जब मैंने रेल्स पढ़ाया था कि नैरो गेज, ब्रॉड गेज और मीटर गेज में कितनी कितनी रेल लेंथ ली जाती है। ब्रॉड गेज में 13 मीटर की रेल लेंथ होती है, मीटर गेज और नैरो गेज में 12 मीटर की रेल लेंथ रखी जाती है जनरल पर्पस के लिए, ठीक है। तो मैंने कहा length of one rail is known to be as the rail length, got it ना। अब लेडीज एंड जेंटलमैन समझना, suppose I am saying that कि this is your rail, suppose I am saying that this is your rail and this rail is having another rail in parallel to it, मतलब ये दो रेल हैं आपस में दोनों पैरेलल है और ये दोनों पैरेलल रेल्स पर आपकी ट्रेन दौड़ रही है, ठीक है। अभी प्यारे दोस्तों आपको पता है कि ये पैरेलल रेल जो होती हैं ये आपस में कनेक्टेड होती है। ये पैरेलल रेल जो होती है प्यारे दोस्त ये आपस में कनेक्टेड होती है। कैसे भाई? जाहिर सी बात है कि ये पैरेलल रेल जो है ये आपस में कुछ स्लीपर्स की मदद से कनेक्ट होता है। एक स्लीपर, दूसरा स्लीपर, तीसरा स्लीपर, ऐसे कर करके मेरी बात को समझकर चलिएगा, बहुत सारे स्लीपर होते हैं। एक रेल लेंथ के अंदर कितने नंबर ऑफ स्लीपर्स आ रहे हैं, that is known to be as the sleeper density. What I have said to you, एक रेल लेंथ के अंदर कितने स्लीपर आ रहे हैं उसको बोला जाता है स्लीपर डेंसिटी। Got it? एक छोटी सी बात आती है, जरा और समझ कर चलो। Suppose I am saying that कि आपके पास टोटल टोटल एक क्वेश्चन की मदद से कराता हूं तो चीजें ज्यादा क्लियर रहेंगी। I am saying that कि आपके पास टोटल रेल की जो लेंथ है, टोटल रेल लेंथ कितनी है आपके पास? I am saying that 1200 kilometre की रेल लेंथ है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब आपको बोला गया है यहां से कि आपकी जो स्लीपर डेंसिटी है, आपको क्वेश्चन में बोला गया है लेडीज एंड जेंटलमैन कि आप लोगों की जो स्लीपर डेंसिटी है वो कैसे गिवन होती है, पहले उसके बारे में समझ कर चलो। स्लीपर डेंसिटी आप लोगों को यहां पर गिवन है that is equal to 13 plus 6। Now what is this? What is this? General term जो स्लीपर डेंसिटी की लिखी जाती है ना, वो लिखी जाती है m plus x. Now what is m? M is known to be as the rail length, m is known to be as the rail length और x is known to be as the extra provision for, Extra provision for factor of safety. अब इसका मतलब समझकर चलिएगा क्या बोल रहा हूं मैं। मैंने कहा आप लोगों की जो एक रेल लेंथ है, मेरे अकॉर्डिंग प्यारे दोस्तों वो 13 मीटर की है, और स्टैंडर्डाइज तरीके से उस रेल लेंथ में हर एक मीटर पर एक स्लीपर दिया जाता है। मेरे कंसेप्ट को समझना, हर एक स्लीपर पर एक, हर एक मीटर पर एक स्लीपर दिया जाता है। लेकिन क्या होता है, एक इंजीनियर का क्या कर्तव्य होता है कि वो जितनी जरूरत होती है शायद उससे ज्यादा प्रोवाइड करता है। हमारी नीयत बड़ी है, हमारा दिल बड़ा होता है तो हम थोड़ा ज्यादा प्रोवाइड करते हैं। सर दिल नहीं बड़ा होता, हम थोड़ा सा सोच कर चलते हैं कि फ्यूचर में खुदा ना खास्ता बाई चांस थोड़ा स्पीड ज्यादा हो गया, बाई चांस थोड़ा सा लोड ज्यादा पड़ गया ट्रेन में, बाई चांस ट्रेन के ट्रैक में वियर आ गया, तो वहां बहुत घातक परिणाम आ सकता है जो कि आप सोच भी नहीं सकते। उस घातक परिणाम को जब मैं सोच ही नहीं सकता तो होने क्यों दूंगा। इसलिए मैं क्या करता हूं, कुछ नंबर ऑफ स्लीपर्स जितने रिक्वायर्ड हैं, जितने रिक्वायर्ड हैं वो है एम। वो क्या है? वो है एम, यानी जितनी रेल लेंथ होती है उतने नंबर ऑफ स्लीपर हम जनरली देकर चलते हैं। वो जो एक्स्ट्रा स्लीपर मैं दे रहा हूं ना, ये एक्स्ट्रा स्लीपर ही फैक्टर ऑफ सेफ्टी का काम कर रहे हैं। I hope समझ में आया होगा इसका कंसेप्ट क्या है। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, मैंने यहां पर कहा कि it is given to you in the question that sleeper density is equal to 13 plus 6। It means एक रेल लेंथ में आप 19 स्लीपर्स प्रोवाइड कर रहे हो। The question is saying to you that how many sleepers is providing here, how many sleepers is providing here. Question is asking you that, ये क्वेश्चन एग्जाम में इसी तरह का आता है and I will solve another type of question at the last, no problem. I will say that the question is saying to you that how many sleepers required for this, how many sleepers required for this, इसके लिए कितने स्लीपर की जरूरत पड़ने वाली है। ओवरऑल लेंथ जो है ना प्यारे दोस्तों, वो आप एक बारह सौ ना करके तेरह सौ कर लो, कैलकुलेशन में आसानी पड़ जाएगी। आप इसको बारह सौ ना करके आप इसको तेरह सौ कर लो, ठीक है, तो ज्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए भी और मेरे लिए भी, ताकि कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा और मेरा एम ही ये है। Got it? अब आपको क्या करना है भाई, आपको पता है टोटल रेल जो है, टोटल रेल कितने की है, टोटल रेल जो है वो तेरह सौ मीटर की है। तेरह सौ किलोमीटर कर लो, मीटर कर लो, कंसेप्ट समझना। अब आपको पता है यहां पर तेरह सौ किलोमीटर को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया और एक रेल लेंथ कितने की है, एक रेल लेंथ है आपके पास तेरह मीटर की, ठीक है। तो आप कितनी रेल लेंथ यहां पर यूज कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, आपको जरूरत है एक लाख रेल लेंथ की, आपको जरूरत है एक लाख रेल लेंथ की, और एक रेल लेंथ में एक रेल लेंथ के अंदर कितने स्लीपर की जरूरत आ रही है? That is 13 plus 6 and it is equal to 19 sleepers. Got it? तो टोटल, टोटल 1 लाख रेल लेंथ में कितने स्लीपर चाहिएंगे? मैं एक ही बात जानता हूं, total sleeper will be equal to what? भाई एक रेल लेंथ में जब 19 है तो 1 लाख रेल लेंथ में 19 लाख हो गई ना, तो मैं यहां से कह सकता हूं 19 into 1 lakh that is equal to what? That is equal to 19 lakhs. Got it? तो this is the concept of rail density. हाँ, तो आपने मुझे कहा कि बेसिकली सर रेल डेंसिटी का मतलब होता है एक रेल लेंथ में कितने स्लीपर प्रोवाइड करने, and I am also saying that yes. Now ladies and gentleman have a concentration here. बात आती है यहां से कि ये स्लीपर डेंसिटी का और टेक्निकल मतलब क्या है। ये चीज भी लिखना आपके एग्जाम में तो नहीं पूछेगा, बट फिर भी इंटरेस्ट बनाने के लिए जरूरी होती है। I am saying that कि आप लोग जो भी ये स्लीपर डेंसिटी का कंसेप्ट पढ़ रहे हैं, ये स्लीपर डेंसिटी का कंसेप्ट आप क्यों पढ़ रहे हैं? बेसिकली स्लीपर्स प्रोवाइड करने के लिए पढ़ रहे हैं। तो जब भी आप स्लीपर प्रोवाइड करते हैं, आप लोग कई बार क्या होता है, आप लोग कई बार कम भी प्रोवाइड करते हैं, आप लोग कई बार ज्यादा भी प्रोवाइड करते हैं, आप लोग उससे भी ज्यादा प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप कम स्लीपर प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसके बीच की स्पेसिंग ज्यादा हो जाएगी। ज्यादा स्पेसिंग भी आपके लिए घातक हो सकती है, लेकिन प्यारे दोस्तों आप कई बार कम स्लीपर भी प्रोवाइड करते हैं तो ज्यादा भी करते हैं। जब आप ज्यादा स्लीपर प्रोवाइड करते हैं तो क्या स्लीपर्स के बीच की स्पेसिंग बिल्कुल कम कर दी जाती है? नहीं। स्लीपर के बीच की स्पेसिंग ज्यादा कर दी जाती है? नहीं। स्लीपर के बीच की स्पेसिंग क्या यूनिफॉर्म रहती है, हमेशा एक समान रहती है? नहीं। अब सुनना, यही चीजों के कुछ आंसर मैं आप लोगों को लिखवाने वाला हूं, वो आप लोगों के काम आएंगे। तो इसी चीज को हम ध्यान में कहते हैं प्यारे दोस्तों कि स्पेसिंग बिटवीन द स्लीपर्स, इधर लिख लो, इंपॉर्टेंट बातें हैं। स्पेसिंग बिटवीन द स्लीपर्स जो होती है वो जनरली, जनरली कैसी रहती है? वो generally ladies and gentleman non uniform रहती है। Got it? चलिए अब बात आती है यहां से, when it is non uniform then you can say that here, then you can say that कि अभी आप लोगों का नॉन यूनिफॉर्म का मतलब क्या है कि रेल में दो पार्ट होते हैं, एक होता है सेंट्रल पार्ट, एक होता है ज्वाइंट वाला पार्ट, है ना। तो जो सेंट्रल पार्ट होता है वहां पर आपका स्ट्रेंथ यूनिफॉर्म रहता है। रेल तो यूनिफॉर्म है ना, लेकिन जो ज्वाइंट वाला पार्ट होता है, ज्वाइंट का मतलब क्या है सर, दो रेल आपस में आके जुड़ रही हैं जहां पर आपको पता है ये एक इसका वीक सेक्शन है, ये पोर्शन जहां पर रेल जुड़ रही है that is the weak section. और जब ये वीक सेक्शन है तो यहां पर थोड़ी मजबूती की जरूरत पड़ती है। और सर मजबूती कब ज्यादा आती है, जब आप स्लीपर्स पास पास लगाओ। मेरी बात समझ में आ रही है ना? Now I am saying that what, now I am saying that what कि spacing between the sleeper is less in case of joints. ये लिख लो आप लोग, इंपॉर्टेंट है कि spacing in the sleeper, spacing, uh, is lesser near joints, ऐसा लिख लो बस आप लोग, ऊपर लिखा हुआ है वैसे तो, स्पेसिंग लेसर नियर ज्वाइंट्स। और दूसरी बात मेरी यहां पर आती है spacing more at centre, more at centre. अब रीजन आप लोगों को समझ में आ चुका है कि स्ट्रेंथ की यूनिफॉर्मिटी और नॉन यूनिफॉर्मिटी के कारण ही हम लोग स्पेसिंग का क्राइटेरिया यहां पर इस तरीके से रखते हैं, ठीक है। चलिए अब मेरी बात आती है कि स्लीपर डेंसिटी का I hope so concept clear हुआ होगा। बस यही होता है स्लीपर डेंसिटी। अब थोड़ा सा थ्योरी जो मैं लिख कर लाया हूं वो मैं आपको समझा देता हूं कि किस तरह से आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन वहां से बन सकते हैं। अब बात आती है यहां से लेडीज एंड जेंटलमैन कि स्लीपर डेंसिटी के कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करेंगे, जो भी हमारा लिखा हुआ है उसको पढ़ेंगे बस हम। बात आती है यहां से, जरा इस नोट्स को जो मैं लिख कर लाया हूं उसको पढ़ना अनिवार्य है और आप लोगों के बहुत काम आने वाली चीज है। यहां से सबसे पहला पॉइंट मेरे पास आता है, sleeper density is the number of sleepers per unit rail length. सबको पता लग चुका है, it is specified as what, it is specified as N plus X. Now what is N? N is the rail length and X is the factor of safety. अब वो फैक्टर ऑफ सेफ्टी किस किस पर डिपेंड करता है वो बहुत जरूरी है। तो एन और M is the length of the rail and X is the number of varying according to the factor F. Now what is the F? F is the function of load, कितना लोड पड़ रहा है, कितनी स्पीड आ रही है, कितना सेक्शन कैसा यूज करा जा रहा है उस पे, और कैसे स्लीपर यूज करे जा रहे हैं उस चीज पे आपकी ये चीज डिपेंड करती है। बैलास्ट कैसे यूज करे जा रहे हैं, आप लोगों का जो मिट्टी है वहां की सबग्रेड फॉर्मेशन होता है ना, वो कैसी है, उस चीज पर भी आपका ये एफ जो है डिपेंड करता है। अब एग्जाम में कैसे पूछ सकता है? एग्जाम में ये इस तरीके से पूछ सकता है लेडीज एंड जेंटलमैन कि आपकी जो स्लीपर डेंसिटी होती है वो किस किस चीज पर डिपेंड करती है। चार पांच ऑप्शन दे देगा, बाद में कहेगा इनमें से कौन सा सही है। समझ रहे हैं आप? तो ये बहुत जरूरी है, मेरे अकॉर्डिंग आप लोगों को ये चीज ध्यान रखनी चाहिए। आगे की बात आती है spacing of the sleeper is based on the sleeper density, as I have already told you ना, वो ही है। तो बात आती है spacing is kept Uniform at the location away from the joint, centre के आसपास ना यूनिफॉर्म होती है, लेकिन जॉइंट्स पर थोड़ी स्पेसिंग कम कर दी जाती है। ठीक है, लिखा है whereas closer at the location near the rail joint. Got it? Everything is clear as I have told to you. Now come to the next page. हमारा, हम लोगों ने यह भी पढ़ लिया था कि हमारे जो स्लीपर्स होते हैं वो चार तरीके के होते हैं। पहला होता है वुडन स्लीपर, फिर स्टील स्लीपर, फिर कास्ट आयरन स्लीपर और फिर कंक्रीट स्लीपर। अब वुडन स्लीपर भी मैंने शायद आप लोगों को पढ़ा दिया था और उम्मीद समझ भी आया होगा। चलिए दोबारा से देख लेते हैं तो समझ आ जाए। आगे की बात आती है, देखिए वुडन स्लीपर की मैं बात करना चाहूं तो वुडन स्लीपर में जो वुड के बने होते हैं, and this is the picture which is given to you on the screen. आप देखेंगे हर स्लीपर लकड़ी का है। तो कहां यूज करते थे हम जनरली इन्हें? जहां पर हमारा लोड क्या होता था, लेस होता था। जहां पर लोड कम होता था हम जनरली वहां पर इनको यूज किया करते थे। बेसिकली आपको पता है। नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, अभी मेरी बात आती है यहां से, आपके वुडन स्लीपर भी दो टाइप के होते हैं, हमने लास्ट टाइम पढ़ा था। एक तो होता है हार्डवुड का, एक होता है सॉफ्टवुड का। एग्जाम्पल दे रखे हैं, एक होता है साल, ये सला नहीं है साल है, साल लकड़ी होती है ना, साल टीक है ना, डियोडार और चिर, मैंने एग्जाम्पल लास्ट क्लास में आपको पढ़ाए थे। आगे की मेरी बात आती है यहां से, एडवांटेजेस क्या हो सकती हैं सर? सबसे पहले तो यही होता है, एक तो सस्ता होता है और इजी टू मैन्युफैक्चर होता है, मेंटेनेंस भी आसान रहती है इसकी। आगे मेरी बात आती है हैवी लोड्स के लिए बहुत यूजफुल रहता है और हाई स्पीड ट्रेन के लिए यूजफुल रहता है। क्यों? क्यों? क्योंकि क्या होता है, ये आप लोगों का शॉक एब्जॉर्बिंग होता है, वाइब्रेशंस और शॉक्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, दूसरी बात, मेरे कंसेप्ट को समझकर चलना, बड़ा प्यारा कंसेप्ट दे रहा हूं अभी। Now ladies and gentleman, as you know that कि जब भी वहां पर सपोज मैंने कहा मेरे पास ये दो ट्रैक्स हैं और ये दो ट्रैक जो हैं ये स्लीपर से ऐसे आपस में कनेक्टेड है। कंसेप्ट को क्लियर करना, बड़ा बेहतरीन कंसेप्ट दे रहा हूं। Now ladies and gentleman, have concentration here कि दो आपके पास ट्रैक हैं और ये दो ट्रैक जो हैं ये स्लीपर से कनेक्ट है। Suppose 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 if this is the sleeper of steel, मैंने कहा कि ये स्टील स्लीपर है। आपको पता है whenever there is the movement of the train over this, then this train will acted upon by the friction. यहां पर टायर और रेल के बीच में कुछ फ्रिक्शन लगेगा कि नहीं लगेगा? ऑब्वियसली लगेगा। And when there is friction, you know that कि this friction will be going to produce one charge. और चार्ज का मतलब क्या होता है सर? चार्ज फ्लो कर रहा है। क्यों? एक ट्रैक से दूसरी ट्रैक में स्लीपर अगर स्टील का है तो स्टील में चार्ज फ्लो कर सकता है। एक ट्रैक से दूसरी ट्रैक में सर्किट पूरा हो रहा है, ये करंट यहां से फ्लो करने लग जाएगा और जैसे ही इसके अंदर चार्ज फ्लो करेगा, मैं कह सकता हूं मेरी ट्रैक्स के अंदर करंट आ सकता है। और इस फिनोमिना को क्या नाम दिया जाता है? बेहतरीन नाम, बेहतरीन, याद रखेंगे, इस फिनोमिना को नाम दिया जाता है ट्रैक सर्किटिंग का। इस फिनोमिना को नाम दिया जाता है ट्रैक सर्किटिंग का। तो ट्रैक सर्किटिंग के केस में क्या हो रहा है, अगर यही चीज वुड की है, अगर यही चीज वुड की है तो वुड के केस में हम क्या कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, करंट पास ही नहीं होता, तो शॉक एब्जॉर्बिंग होता है, इसीलिए हम उसको कहते हैं शॉक एब्जॉर्बिंग। वाइब्रेशंस भी एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो अभी क्या बोला मैंने यहां पर, शॉक एब्जॉर्बिंग और वाइब्रेशंस एब्जॉर्बिंग ये होता है। थोड़े थोड़े से पॉइंट हैं, आप लोग प्लीज इसको याद रखिएगा। तो वो पॉइंट आपका क्या बना यहां से, that point is it is shock absorbing and vibration absorbing, correct. आगे मेरी बात आती है यहां पर प्यारे दोस्तों कि ट्रैक सर्किटिंग के केस में सबसे ज्यादा काम आता है। मैंने आपको बताया ट्रैक सर्किटिंग के केस में सबसे ज्यादा काम आता है, ऑब्वियसली ना, इंसुलेटर है, ठीक है। चलो अभी मेरी बात आती है यहां पर आगे क्या पॉइंट्स बनते हैं, इसकी डिसएडवांटेजेस क्या है। डिसएडवांटेज यही है, एक तो आग लग सकती है, ठीक है। अगर आप लोगों का यहां पर <clears throat> गेज की बात करूं तो ये गेज को ढंग से मेंटेन नहीं कर पाता, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वियर इजीली हो सकता है, डीके हो सकता है, अटैक बाय वर्माइट्स, वर्माइट्स समझते हो ना भाई, टर्माइट्स और वर्मेंस, कीड़े मकोड़े कह सकते हो, फंगल अटैक्स, ठीक है। स्क्रैप वैल्यू यानी खराब होने के बाद ये बिकता नहीं है, लकड़ी थोड़ी बिकती है, स्क्रैप वैल्यू खत्म है, ठीक है। चलो आगे की मेरी बात करता हूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, that is known to be as the size of the sleeper, बहुत जरूरी है। हम्म, तो साइज ऑफ द स्लीपर की मैं यहां पर बात करूंगा प्यारे दोस्तों, वो आप लोगों को एक चीज क्लियर करना है कि साइज ऑफ द स्लीपर जो है प्यारे दोस्तों वो कैसे कैसे रखा जाता है। तो चलिए लिख लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में भी। जनरली हमारे पास तीन तरह के ट्रैक आते हैं, ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज। बियरिंग एरिया आप लोगों को किसके लिए याद रखना है भाई, ये जो टेबल है ना, that table is only for the AE exam, nothing else. अगर आप रेलवे का एई एग्जाम दे रहे हो तो ही ये टेबल आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है, अदरवाइज नहीं बनता, ठीक है। चलिए अब लिख लेते हैं इसके बारे में। सबसे पहले जो ब्रॉड गेज आता है उसका साइज क्या रहता है, ब्रॉड गेज के स्लीपर का साइज क्या रहता है, दो सौ पिचहत्तर बाय पच्चीस बाय पंद्रह सेंटीमीटर का। नैरो गेज का जो रहता है वो रहता है एक सौ अस्सी बाय बीस बाय पंद्रह सेंटीमीटर का। और इसके साथ साथ बियरिंग एरिया प्लीज आप लोग याद रखिएगा। और अगर मैं वहीं पे बात करता हूं इसकी प्यारे दोस्तों, तो इसका क्या साइज रहता है नैरो गेज का, डेढ़ सौ बाय अट्ठारह बाय पंद्रह सेंटीमीटर का। एक चीज आप लोगों ने ध्यान दी यहां पर, भाई तीनों में जो डेप्थ है ना वो कांस्टेंट है, तीनों में जो डेप्थ है वो कांस्टेंट है। क्यों सर? कॉमन सेंस लगाइएगा। एक्चुअली क्या होता है कि डेप्थ का हमारा फंक्शन जो होता है वो होता है इंपैक्ट को झेलना। डेप्थ का जो फंक्शन होता है that is of the impact bearing. तो इंपैक्ट जो है ट्रेन के कारण तीनों पे सेम आ सकता है, इसलिए हम डेप्थ जो है तीनों की सेम रखते हैं, बाकी वेरिएशन लेंथ और ब्रेड्थ में चलता है। ठीक है, आगे मेरी बात आती है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर लिखा है, उसको भी गौर फरमाइएगा। Wooden sleepers required for the bridge and points and crossing are of the thicker section. Why? Question बना, जो ब्रिज पॉइंट एंड क्रॉसिंग पर वुडन स्लीपर्स लगाए जाते हैं वो थिकर सेक्शन के होते हैं। Why? Because ladies and gentleman, point and crossing पे क्या होता है, एक टाइम पे दो रेल गुजर सकती हैं। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं। पॉइंट एंड क्रॉसिंग पे क्या होता है, एक टाइम पे दो रेल गुजर सकती है, तो there can be the load higher than that of the designing load. Got it? जो एक एज्यूम्ड लोड है, जो एक डिजाइनिंग लोड है, उससे ज्यादा लोड पॉइंट एंड क्रॉसिंग पे आ सकता है, तो इसीलिए शायद से चल रहा है। अभी बात को समझना यहां से, ब्रिजेस में क्या होता है, for the factor of safety, भाई ब्रिज में ज्यादा पावर की जरूरत होती है ना, जाहिर सी बात है जमीन पे चल रहा है और एक चीज हवा में चलाने की कोशिश कर रहे हो ब्रिज पे, उसमें ज्यादा पावर चाहिए, बाई चांस भी टूट गया तो बहुत घातक परिणाम, इसीलिए वहां थोड़ा ज्यादा रखा जाता है ताकि इंपैक्ट, शॉक और वाइब्रेशन बियरिंग्स अच्छी हो जाए। ठीक है, ये चीज आप लोगों को क्लियर करनी है। तो अभी बच्चों का ये क्वेश्चन बन सकता है मेरे पास, सर आपने बोला पॉइंट एंड क्रॉसिंग पर दो रेल्स आ सकती हैं, लेकिन आपने शायद गलत नहीं बोल दिया। मैं नहीं, गलत नहीं बोला, आप लोग समझ कर चलिएगा। दो rail in the sense simultaneously दो रेल नहीं आती, एक रेल जा रही है और उसके बाद एक आ रही है। समझना जो मैं कह रहा हूं। मैंने कहा कि जनरल आपके पास ये ट्रैक है और इस ट्रैक पर अगर ये टी वन टाइम के अंदर एक रेल जा रही है और उसके बाद टी वन टाइम के अंदर दूसरी रेल आएगी, लेकिन पॉइंट एंड क्रॉसिंग के अंदर this can be the probability कि टी वन टाइम के अंदर आप लोगों की दो ट्रेन आ रही है, तो वहां लोड ज्यादा हो रहा है ना, इसलिए हम वहां पर थोड़ा सा मोटा सेक्शन ही रखते हैं। तो ये साइज बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ ए एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साइज है, प्लीज इस पर गौर फरमाइएगा आप लोग, बहुत काम की बात है। ये साइज कितना रहता है, दस बाय छह या दस बाय सात इंच का। This is in the inch term, got it. ये आप लोगों का इंच की टर्म्स में दे रखा है, गॉट इट ना। ये चीज ध्यान रखनी है, काम की बात है। आगे की बात करते हैं, यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है, that is known to be as the Composite sleeper index. What is the composite sleeper index? Composite sleeper index जो है मुझे एक स्लीपर की स्ट्रेंथ के बारे में बताता है, दूसरी चीज उस स्लीपर की सूटेबिलिटी के बारे में बताता है कि वो वहां पर, आ, अप्लाई कर सकते हो या नहीं कर सकते। Whether that kind of sleeper can be applied at that place or not, that can only, only and only be determined with the help of CSI. What is CSI? Composite Sleeper Index. That is very important. No need to learn any theory related to this. Only and only the formula which you have to learn. क्योंकि चाहे आप एसएससी ले लो, चाहे आप एई का एग्जाम कोई भी ले लो, this formula comes many times in your exam, that is very important. आप लोग कोई एग्जाम उठा के देखना रेलवे का या एसएससी का, ये फॉर्मूला आया और इस फॉर्मूले से रिलेटेड कुछ डाटा जो आपको याद रखना है और आया भी है पहले तो इंपॉर्टेंट बनता है। प्लीज इस पे गौर फरमाते हैं ये होता क्या है। सीएसआई मैंने आप लोगों को बताया कि सीएसआई जो होता है वो स्ट्रेंथ और सूटेबिलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में मुझे बताता है। सीएसआई का फॉर्मूला क्या होता है? सीएसआई का फॉर्मूला होता है S plus में 10 टाइम्स ऑफ एच। थोड़ा सा मैं मैग्नीफाई करके दिखा देता हूं आप लोगों को ताकि अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। ये, ये देखिए, ठीक है, S plus में 10H upon 20, that is the formula for the CSI. Got it? Now ladies and gentlemen, अभी मेरी बात आती है यहां से कि आप लोगों को ये S और H से क्या समझना है। S stands for the, uh, strength and H for the hardness, ठीक है। S क्या है? S is for the strength and H is for the hardness. Okay, what is the strength and hardness we are talking about? That is all about the wood. What we have, uh, the strength and the hardness of the wood only, because composite sleeper index only and only defined for the wood case. So now ladies and gentlemen, I can say that ki this strength and this hardness we are talking about is of the wood. Now you know that ki general moisture content we determine for the wood for its better quality is 12%. याद है आप लोगों को, according to the forest department of India 12% वाली लकड़ी को हम लोग अटेन कर लेते हैं अपने काम में, तो वो गुड लकड़ी के नाम पे जानी जाती है। एक क्वेश्चन आपका जेई में पूछा जा सकता है कि आप लोगों का जो सीएसआई होता है वो 12% मतलब कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट की लकड़ी पर देखा जाता है। तो याद रखना है, ये लिखा हुआ है यहां पर 12% की लकड़ी पर देखा जाता है। Got it? चलिए अब एक छोटा सा यहां से बात आता है, क्या इसके न्यूमेरिकल एग्जाम में आते हैं? यस, आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आते हैं तो सिंपल फॉर्मूला बेसिस होते हैं, you can do it very well. Now ladies and gentleman have concentration कि ये जो सीएसआई आप लोगों को याद रखना है कि ट्रैक स्लीपर के लिए इतना होता है, क्रॉसिंग स्लीपर के लिए तेरह सौ बावन होता है और ब्रिज स्लीपर के लिए आप लोग याद रखेंगे चौदह सौ पचपन होता है। अब एक छोटी सी चीज आप लोग ध्यान देना यहां पर, इसमें देखना ये लगभग लगभग दो गुना आ रहा है, लगभग लगभग, मैं कह रहा हूं लगभग लगभग दो गुना जा रहा है, लेकिन ये लगभग लगभग सिमिलर जा रहा है, ये सिमिलर जा रहा है। और पीछे आप लोगों ने सेंटेंस पढ़ा था ना कि हम पॉइंट एंड क्रॉसिंग और ब्रिजेस पर हैवियर सेक्शंस यूज करते हैं स्लीपर्स के, तो सर मैं भी तो वही लिखवा रहा हूं, जितने ज़्यादा हैवियर सेक्शन होंगे उतना ज़्यादा सी एस आई होगा ना, उतनी ज़्यादा ताकत होगी, उतनी ज़्यादा हार्डनेस होगी। तो ये चीज़ लिख लो नोट करके, ये मुझे लिखवानी थी कि साइज ऑफ द सेक्शन, या फिर ऐसा लिख लो, हाँ, size of sleeper is directly proportional to what, is directly proportional to the C S I. भाई एक लकड़ी है, जाहिर सी बात है एक लकड़ी है, और उस लकड़ी का अगर मैं सी एस आई देख रहा हूं तो पतली लकड़ी, वही मटेरियल की पतली लकड़ी कमजोर होगी, वही मटेरियल की ज़्यादा मोटी लकड़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ शो करेगी। तो वही चीज़ मैंने लिखवाई है। It can be the question of your JE according to TCS pattern, that's why आप लोगों को लिखवा रहा हूं। एक एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, तो ये चीज़ आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए। और इसी के साथ एक छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, अगर आप लोगों को Railway Engineering से रिलेटेड कोई डाउट आता है, Railway Engineering से रिलेटेड कोई डाउट आता है, तो लेडीज एंड जेंटलमैन आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine five six zero nine six nine six four zero. इस नंबर पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं and I will be there to help you always. और मैं आपको बताऊं, ये कॉस्ट की नहीं होगी, ये टोटली फ्री है। आप लोग कमेंट में मुझे कहते हैं, मेरे को व्हाट्सएप मैसेज कहते हैं सर ये तो फ्री है ना। पहली बात तो मैंने कभी आप लोगों से पैसे की बात नहीं करी अपने लेवल पर, और एक teacher और एक स्टूडेंट से ज़्यादा मैं अपना दोस्ती का रिश्ता समझता हूँ, तो वो ज़्यादा अच्छा है, वहाँ पैसा नहीं चलता। तो आप लोग प्लीज़ इस तरह के मैसेज भी मत लिखा करो, अच्छा नहीं लगता, ऑकवर्ड लगता है मुझे। और मेरी तरफ से जो भी मेरा पर्सनल होगा उसमें कोई पैसा कभी नहीं लगेगा आप लोगों का, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। चलो आगे की बात आती है यहाँ से। नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, हमारे पास अगला स्लीपर आता है, that is known to be a steel sleeper. तो स्टील स्लीपर के बारे में मतलब नॉर्मल सी बात है, जो स्टील के बने होते हैं, ये पिक्चर आप लोगों को दिख रही होगी स्क्रीन के ऊपर, स्टील स्लीपर। अब देखो दो तरह के स्लीपर थे, एक था स्टील स्लीपर, एक था cast iron sleeper. Steel sleeper और कास्ट आयरन स्लीपर में ना देख के डिफरेंस नहीं पता लगा सकते, हाँ नहीं पता लगा सकते, बस आप लोगों को समझ कर चलना है, ये स्टील का बना है, वो कास्ट आयरन का बना है, तो दोनों में फर्क क्या है वो भी पढ़ेंगे। पहले हम स्टील के बारे में पढ़ते हैं कि इंडिया के अंदर, मतलब ऐसा इंडिया के अंदर नहीं है पूरी मैं बात ही करना चाहूंगा, कि इंडियन रेलवेज के अंदर 20% स्लीपर्स जो हैं वो लगभग लगभग स्टील के हैं, ठीक है। तो why do we use the steel sleeper? There are some disadvantages as well as advantages of the steel sleeper. Now come to the main point, हम लोग बहुत वेस्ट नहीं करेंगे यहाँ पर। बात आती है यहाँ पर कि when we are talking about the, uh, steel sleeper, then its advantages is easy maintenance and adjustment of the gauge. Easy maintenance and adjustment of the gauge रहता है। दूसरा रहता है इजी टू हैंडल। तीसरा रहता है प्यारे दोस्तों लॉन्गर लाइफ, लेटरल स्टेबिलिटी थोड़ी ज्यादा रहती है और यहाँ पे डीके होने का कोई सीन नहीं है, फ्री फ्रॉम डीके है। गॉट इट ना, बस यही। और आपको पता है स्टील बिकता है बाद में, ऑब्वियसली सर हम कैसे भूल सकते हैं, साइट पे काम करना है हम लोगों को तो, ठीक है, स्टील बिकता है, याद रखिएगा। तो इसका स्क्रैप वैल्यू बहुत अच्छा होता है। तो ये पांच छह पॉइंट है, आप लोगों को ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, दो बारी पढ़ोगे याद होएगा, but please learn it, but please I will suggest every student learn it, क्योंकि काम आने वाली बात है, एग्जाम में ना आ सकता है, ठीक है, तो याद रखना है, काम आएगा। आगे मेरी बात आती है, there are also some disadvantages. Disadvantages क्या है सर? सबसे पहला कोरोजन चलता है। हाँ, तो मैं कहूंगा ट्रैक सर्किटिंग के केस में अनसुटेबल रहेगा, मैंने आपको पहले ही बताया ट्रैक सर्किटिंग के केस में अनसुटेबल रहेगा ये। आगे की मेरी बात आती है प्यारे दोस्तों, यहां पर बस और कुछ मत याद रखना, इतना ही, दो पॉइंट बहुत है, इससे ज्यादा नहीं। तो ये कोरोजन से रिलेटेड चीज को सुधारने के लिए ही, मतलब उसको ओवरकम करने के लिए ही हम लोग कास्ट आयरन स्लीपर का यूज करते हैं, ठीक है, उसके बारे में देखते हैं। नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, आगे मेरी बात आती है यहां पर कास्ट आयरन स्लीपर क्या है। कास्ट आयरन स्लीपर जो कास्ट आयरन का बना होता है, कास्ट आयरन के स्लीपर दो टाइप के होते हैं, दो नहीं जनरली चार टाइप के होते हैं, बाद की बातें हैं, ठीक है। डायरेक्ट एडवांटेजेस पर आ जाऊं ना, वैसे तो समझ में आ रहा होगा, पिक्चर अभी देख लेंगे, तुम्हें देख के कुछ नहीं पता लगेगा, ठीक है। एक तो कोरोजन बहुत कम देता है, दूसरा आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा इजियर टू मैन्युफैक्चरर है और हायर स्क्रैप वैल्यू है, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। ऑल्सो, ऑल्सो, ऑल्सो अलाइनमेंट अच्छे से रिटेन करके रखता है। ये कुछ, ये क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का आईईएस जैसे एग्जाम में अगर देखी जाए, आईईएस बोले तो रेलवे के एई, वहां पे बन सकता है कि आप लोगों के कास्ट आयरन स्लीपर्स की एडवांटेजेस क्या है over steel sleeper, that can be the question. तो प्लीज इनको आप लोग याद रखिएगा। आगे की बात आती है, यहां से एक पिक्चर है, देखने से कुछ समझ नहीं आएगा, बस मैं ले आया <laughs> आप लोग इसको देख सकते हैं, काम आ रही है। हम्म? तो अभी लेडीज एंड जेंटलमैन डिसएडवांटेजेस की मैं बात करूं यहां पर, इसमें क्या है, गेज मेंटेनेंस थोड़ी डिफिकल्ट रहती है। भाई क्या होता है, इलास्टिसिटी वेरिएशन के कारण गेज मेंटेनेंस में थोड़ी दिक्कत आ जाती है। गेज मेंटेनेंस बोले तो कि आप इसको लिख सकते हैं less lateral stability, important point है ये चीज आप नोट करके लिखिएगा, लेस लेटरल स्टेबिलिटी। जब लेटरल स्टेबिलिटी कम है ना, इसी वजह से आप लोगों का गेज प्रॉपरली मेंटेन नहीं किया जा सकता, इंपॉर्टेंट है, गॉट इट। आगे की मेरी बात आती है यहां से, ट्रैक सर्किटिंग के लिए भी अनसुटेबल है। क्यों? मैंने आपको बताया ना, कंडक्टर होता है, कंडक्ट करता है बस। अब ये ट्रैक सर्किटिंग के लिए, फिर तो आरसीसी के लिए जो पीएससी के स्लीपर होते हैं वो बढ़िया रहेंगे कि नहीं रहेंगे, जल्दी बताओ। ऑब्वियसली, ऑब्वियसली प्यारे दोस्तों वो बढ़िया नहीं रहेंगे। क्यों? क्योंकि उनमें स्टील होता है तो काम नहीं चलेगा। ट्रैक सर्किटिंग के लिए वो बढ़िया नहीं है, but can be use, can be use. हाँ वो यूज किए जा सकते हैं क्योंकि स्टील उनके अंदर होता है, लेकिन बढ़िया नहीं रहते, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अभी बात आती है प्यारे दोस्तों, यहां पर चार तरीके के होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको गौर फरमाइएगा। चार तरीके के आप लोगों के सी एस स्लीपर्स होते हैं, कास्ट आयरन स्लीपर चार तरीके के होते हैं, pot sleepers, plate sleepers, C S T nine sleepers और duplex rail free sleepers. Duplex rail free joint sleeper, ये रेल है ना कि रोल, रेल है, ठीक है। तो अभी बात को क्लियर करना, ये नाम ही जरूरी है, इनके बारे में पढ़ना भी जरूरी है। अकॉर्डिंग टू मी तो नाम ही जरूरी है क्योंकि एग्जाम में नाम ही आते हैं, इससे ज्यादा नहीं आता, नाम ही, ठीक है। अभी बात आती है प्यारे दोस्तों, यहां पर एक छोटा सा क्वेश्चन बताता हूं, क्योंकि सी एस टी नाइन स्लीपर के बारे में ना एग्जाम में पहले दो तीन एग्जाम में कई बार ही पूछा गया, तो इसीलिए मैं C S T nine sleeper की थोड़ी सी गाथा बता देता हूं और कुछ नहीं है। सी एस टी नाइन स्लीपर को हम लोगों ने ये इसका नाम किस बेस पे रखा, क्वेश्चन आपके पास यहां पर आया प्यारे दोस्तों कि C S T nine sleepers जो है इसका नाम किस बेस पर रखा गया है। तो पहली बात तो इसकी फुल फॉर्म लिखते हैं। सी एस टी नाइन स्लीपर की फुल फॉर्म होती है central standards nine sleeper, central standards nine sleepers. ये आप लोगों को फुल फॉर्म याद रखनी है क्योंकि ये आपके एसएससी जैसे एग्जाम्स में भी पूछ सकता है। आगे की बात आती है, why do we call it the nine sleepers, is there any logic behind this? Yes, there is of course a logic behind this. क्या था कि जब हम लोग इस स्लीपर का टेस्ट कर रहे थे, जब हम कास्ट आयरन स्लीपर के इस टाइप के स्लीपर का टेस्ट कर रहे थे, तो ये नाइन्थ ट्रायल में पास हुआ था, ये नाइन्थ ट्रायल में पास हुआ था, तो इसीलिए इसको सी एस टी नाइन के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। बस इतना ही है, आप लोग समझ गए होंगे, आई होप सो। अभी इसके बाद मेरा लास्ट स्लीपर आता है, that is known to be as the concrete sleeper. Now concrete की मैं बात करना चाहूं तो दो टाइप के होते हैं, एक होता है आरसीसी, एक होता है पीएससी। पीएससी बोले तो pre stress concrete sleeper, reinforce concrete sleeper. तो ये पिक्चर आप लोगों को दिख रही है और भारत के अंदर सत्तर परसेंट से पिचासी परसेंट के बीच में यही स्लीपर चल रहा है। पिचासी नहीं तो अस्सी कह लो, तुम लोग ये कह दोगे ना फिर 20% तो स्टील के थे। <laughs> तो मतलब मैक्सिमम यही चल रहा है, आप लोगों को इतना पता होना चाहिए। अभी बात आती है यहाँ से प्यारे दोस्तों कि ये इसके बारे में ज़्यादा तो नहीं पढ़ा हूँ ना, बाकी चीज़ें तो दिमाग में आप लगा के सोच सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगा। नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, आप लोगों का जो भी concrete sleeper, steel sleeper, cast iron sleeper, wooden sleeper, rails, जो भी पढ़ाया अभी तक, छोटी सी चीज एडवाइस मेरी तरफ से कि हर चीज के बारे में एटलीस्ट 5 मिनट रोज सोचा करो। सोचना ये नहीं कि जो तुमने पढ़ा उसी के बारे में सोच रहे हो, नहीं। 5 मिनट क्या सोचना है, 5 मिनट आपको रीजन सोचना है ना, why are you doing that, मतलब ये स्लीपर क्यों हम ऐसा, इसके बारे में कुछ भी लॉजिक लगा सकते हो। तो कुछ इस टाइप का आप लोगों को सोचना है और एक महीने बाद you will feel transformation in yourself. That is the great thing whatever I am telling you, that is the great thing. Seriously follow करना उस चीज को, अच्छा रहेगा। अभी बात आती है यहाँ पर कि प्री स्ट्रेस के बारे में मेजर थिंग तो यही आती है प्यारे दोस्तों कि इसके डिजाइन जो होते हैं वो किस बेस पर रखे जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज इसको गौर फरमाइएगा कि मैक्सिमम परमिसिबल कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस कितना रखते हैं, वो रखा जाता है 211 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट आप लोगों का आता है कि मिनिमम क्यूब स्ट्रेंथ कितनी होती है कंक्रीट की, दैट इज 422 kilogram पर सेंटीमीटर स्क्वायर एट 28 डेज। इंपॉर्टेंट है, गॉट इट। इसके बाद मेरा पॉइंट आता है ladies and gentleman, that is pre stressing wires जो आप यूज करते हो उनको कितने स्ट्रेस पर खींचा जाता है, 8.82 इंटू सॉरी केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप लोगों को ये चीज याद रखनी है, बहुत जरूरी, बहुत जरूरी और बहुत जरूरी। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मेरी तरफ से, मैं आपसे पूछूंगा नहीं, मेरी तरफ से क्वेश्चन क्या बनता है आप लोगों का। आप लोगों ने स्टील पढ़ा, आप लोगों ने कास्ट आयरन पढ़ा, आप लोगों ने वुड पढ़ा, and you have studied in the well manner the advantages as well as disadvantages of cast iron, wooden and steel sleepers. Now the question by my side towards you now, ladies and gentlemen, what is the question? Question is like this कि what are the advantages of concrete sleeper? What are the advantages and disadvantages of concrete sleeper? This is the question and you have to write at least at least 5 points each. मतलब 5 इसके और 5 इसके आपको खुद से लिखने हैं, और लिखने के बाद बेशक आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, अगर उसमें कोई करेक्शन की जरूरत होगी तो मैं देखकर आपको बता दूंगा, otherwise it will be okay.
अगर होगा तो I will tell you it is okay. Got it? That is important. Please have concentration. Got it? Now ladies and gentleman, ये स्लीपर का कंसेप्ट टोटल खत्म हुआ। Now it's turn to solve some questions regarding rails, sleepers, railway components, whatever we have studied in the past lectures. छोटे छोटे से क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेंगे तो अच्छा रहेगा हमारे लिए। तो चलिए अभी बात आती है यहां से प्यारे दोस्तों। Now question number 1 is displayed to you on the screen. What the question is saying to you that which of the following factors governs the choice of gauge. मैंने आप लोगों को पहले लेक्चर के अंदर पढ़ाया था कि आपकी गेज जो है वो किस पर डिपेंड करता है। तो पहला फैक्टर जो है that is the volume and nature of the traffic, that is the speed of the train, that is the physical features of country. अगर आप पहला लेक्चर देखते हैं तो पहले लेक्चर में ही आप लोगों को समझ में आ जाएगा प्यारे दोस्तों कि ये तीनों फैक्टर्स पर आपका गेज डिपेंड करता है, तीनों फैक्टर्स पर ही गेज आप लोगों का डिपेंड करता है। तो मैं कहूंगा option number D is the correct answer of this question. अब सुनो मेरी बात को, पहले हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले मैं आप लोगों को 15 सेकंड का टाइम दूंगा। मैं यहां पे टाइमर शो कर देता हूं। हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले 15 सेकंड का टाइम मिलेगा, आप खुद से आंसर करिएगा ताकि फ्लो फ्लो में मैं भी बताता रहूंगा और आप खुद भी करेंगे। मैं लाइव आया हूं बट मैं, मैं बात नहीं करना चाहता, क्योंकि क्या होता है कि मैंने खुद ने एनालिसिस करा है इस चीज़ का कि मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं, फ्यूचर में जब मैं खुद ही उन लेक्चर्स को देखता हूं तो ऐसा लगता है कि जितना लेक्चर है उतनी बात है, तो जिसके कारण से वो मजा नहीं आ रहा था मुझे पर्सनली, इसलिए मैं आपसे बात नहीं करता। बात अगर करनी हुई तो लास्ट के 5 मिनट बात कर लेंगे, कोई डाउट होगा, कुछ पूछना होगा तो लास्ट के 5 मिनट में पूछेंगे, ताकि फ्यूचर में खुद से भी आप कभी इससे पढ़ो तो आपको फ्लो फ्लो में पढ़ाई हो जाए। इसीलिए मैं 15 सेकंड का टाइम दूंगा और उसके बाद आप खुद से आंसर करना, आपको समझ आ जाएगा कि आप गलत हैं या सही हैं। ऑलराइट, चलिए तो next question is displayed to you on the screen and the time starts for this question now. Now ladies and gentlemen, अभी बात आती है यहां से for developing thin populated areas the correct choice of the gauge is option A B C D. Thin populated areas के लिए आप लोग कौन सा गेज चूज करना चाहोगे? ये मैंने अपने फर्स्ट लेक्चर में ही पढ़ाया था और उम्मीद आप लोगों को आता भी होगा।
चलिए let me solve this question now. Question मेरे अकॉर्डिंग जो है थिन पॉपुलेटेड एरियाज जो नए नए डेवलप होते हैं या कम पॉपुलेशन होती है उनके लिए ट्रेन भी कम ही जरूरत है, लोड कम चाहिएगा, तो narrow gauge is the correct answer. ये पढ़ाई हुई चीज थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को, the question saying to you that the formation, question आपकी स्क्रीन पर पढ़ेंगे आप लोग। Formation width of a single line metre gauge adopted in Indian Railways is, formation width कितनी ली जाती है सिंगल लाइन मीटर गेज के लिए इंडिया के अंदर, option A B C D. तो ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, समय समाप्ति मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, इसमें कुछ समझाने का नहीं है, रटने का है सब कुछ। तो 4.88 मीटर है, आप लोगों को ये याद रखना है। लेक्चर नंबर 1 देखिएगा, समझ आ जाएगा जिसने नहीं देखा हुआ। आगे मेरी बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को, ये मैंने शायद नहीं पढ़ाया था बट फिर भी आप लोग देख सकते हैं और अटेम्प्ट कर सकते हैं। The side slope of embankments for Indian railway tracks is generally taken as, कितना लिया जाता है, ऑप्शन ए बी सी और डी। चले जल्दी से सॉल्व करेंगे। 1.1, 1:5, 1.5:1, 2:1 या 1:2। मेरे अकॉर्डिंग मैं आपको बताना चाहता हूं, जो भी स्लाइड स्लोप लिया जाता है एम्बैंकमेंट का, मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको पिक्चर दिखाई थी ना, उस पिक्चर के अंदर शायद से आप लोगों को गिवन होगा, रेलवे कंपोनेंट्स की पिक्चर दिखाई थी, उसमें शायद से दिया हुआ था, नहीं दिया तो आपको ये याद रखना है। Please you need to learn it, you need to learn it because it can be the question of your JE exam also, तो इसको याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर, the formation width of double line broad gauge in cutting as adopted in Indian Railways is, तो ब्रॉड गेज के लिए कितना रखा जाता है, अगर नैरो के लिए 4.88 है तो जल्दी से सॉल्व करेंगे। चले मैं भी बता देता हूं आप लोगों को, when you are talking about the double line broad gauge then it should be equal to 10.21, and when you are talking about the single line broad gauge, when you are talking about the single line broad gauge then it should be equal to 6.10 meter, I think so. Got it? तो ये चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को, ये जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे तो अच्छा रहेगा हमारे लिए, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। Tread of the wheels provided an outward slope of option A B C D. बहुत बेसिक क्वेश्चन, बहुत बेसिक क्वेश्चन, जल्दी सॉल्व करो। हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा था इसके बारे में, ये सब आप लोगों को पढ़ाई हुई चीज़ है, जस्ट रिवाइज हो रहा है ऐसे कर करके। चले अभी बात आती है, मैंने आप लोगों को कोनिंग के बारे में पढ़ाया था, मैंने आप लोगों को कोनिंग के बारे में पढ़ाया था, कितना स्लोप था, 1 इन 20 का, वही तो पूछ रहा है ये। Option number C is the correct answer of this question. Next question आप लोगों की स्क्रीन पर क्या कहता है अगला क्वेश्चन आप लोगों को, wheels of the rolling stock are provided flanges on, option A B C और डी।
फ्लेंजेस किस साइड होता है? आउटर साइड, इनर साइड, दोनों साइड या किसी भी साइड नहीं होता। तीन दो एक, खत्म, समय समाप्ति इस क्वेश्चन से रिलेटेड। हाँ, मैंने आपको जब कोनिंग पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि फ्लेंज आप लोगों का इनर साइड पर होता है। बेसिक सी चीज है, कभी क्वेश्चन बनेगा नहीं, बट रिवाइज हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को? अगला question, coning of the wheel is provided to option A B C D. तेरह बारह ग्यारह दस आठ नौ सात छ पांच चार तीन दो एक जीरो। समय समाप्ति क्वेश्चन को लेकर कोनिंग ऑफ द व्हील्स के बारे में हम लोगों ने बहुत डिटेल में पढ़ा था और उम्मीद समझ आ गया होगा। फर्स्ट लेक्चर की बातें हैं सारी। तो किस लिए प्रोवाइड करते हैं? लेटरल मूवमेंट को चेक करने के लिए, damage of the inner sides को चेक करने के लिए, उसको बचाने के लिए, या फिर हम डिस्कम्फर्ट ऑफ द पैसेंजर्स को रिमूव करने के लिए भी उसको अडॉप्ट करते हैं। तो ये सारे ही फंक्शन थे। Option A B C D सारे सही हैं, यानी option number D is the correct answer. Got it? Next, अभी बात आती है यहां से, for providing the required tilt of the rails, edging of the wooden sleeper is done for option A B C D. Edging of the wooden sleeper is done for option A, option B, option C, option number D. जल्दी सॉल्व करेंगे। चले दो एक, समय समाप्ति। Generally ladies and gentleman, edging की मैंने बात करी थी आप लोगों से, कहां पर एडजिंग मैंने आप लोगों को कोनिंग के टाइम पर पढ़ाया था, और ये कोनिंग का कंसेप्ट हम लोग कहां पर लाए हैं? ये कोनिंग का कंसेप्ट हम लोग फ्लैट फुटेड रेलवेज में लाए हैं। कोनिंग का कंसेप्ट कहां पर लाए हैं? कोनिंग का कंसेप्ट हम लोग फ्लैट फुटेड रेलवेज के अंदर लाए हैं। तो यू कैन से दैट ना, according to you option number C is the correct answer. Basic thinking है, बेसिक क्वेश्चन है, ये सब नहीं आता एग्जाम में, बट रिवीजन के लिए अच्छा रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को? भाई इसके बारे में मैंने पढ़ाया नहीं है, अभी के लिए रटवा रहा हूं। चेक रेल्स की मैं बात करूं, मैं क्वेश्चन अभी करा ही नहीं रहा, मैं वैसे ही इसका आंसर भी बता दूंगा आप लोगों को। इस क्वेश्चन के लिए कल का जो भी आपका लेक्चर होगा रात को नौ बजे, मैं कल आप लोगों को चेक रेल्स के बारे में पढ़ाऊंगा, पिक्चर लेकर आऊंगा तो अच्छे से रहेगा। अभी पिक्चर नहीं है मेरे पास इसलिए कंटिन्यू नहीं रहेगा, फिर भी आप लोग इसको अटेम्प्ट करना चाहे तो you can attempt it very well. Check rails are provided on inner side of inner rails if sharpness of the broad gauge curve is more than option A, B, C और D.
चलो मैं आपको बता देता हूं प्यारे दोस्तों कि इसका आंसर जो है वो according to this it's 8 degree. अब ये याद करना है आपको, अभी मुश्किल लग रहा है, कल जब कंसेप्ट पढ़ा दूंगा आप लोगों को तो यही आसान लगेगा। No need to worry about this question, you will get every concept, got it ना? So don't worry about it. Okay, now next question, what the next question is saying to you, rail section used, uh, rail section which is not used in the Indian broad gauge tracks. Indian broad gauge tracks में कौन सा सेक्शन यूज नहीं होता है? Option A, option B, option C, option number D. देखो हम लोगों ने सारे पढ़ लिए थे, आई थिंक सो हम लोगों ने सारे पढ़ लिए थे। इंडियन ब्रॉड गेज ट्रैक में कौन सा यूज नहीं होता है? According to me Indian broad gauge track के अंदर हम लोग 40 आर को यूज नहीं करते, where R is known to be as the revised. और ये आर का मतलब क्या होता है जनरली? आर का मतलब होता है किलोग्राम पर मीटर। तो ब्रॉड गेज ट्रैक के अंदर हम लोग 40 आर यूज नहीं करते, ठीक है ना, ये चीज पता होनी चाहिए थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं मीटर गेज, नहीं इसको छोड़ देते, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंडिया के अंदर रेल्स किससे मैन्युफैक्चर करी जाती है? जब हमने रेल पढ़ा था तो पहला ही पॉइंट हमारा ये था, पहला ही पॉइंट हमारा ये था। आप लोगों को ये चीज़ समझ आनी चाहिए। जल्दी से सॉल्व करेंगे प्यारे दोस्त। इंडिया के अंदर कौन से प्रोसेस से रेल बनाई जाती है? हाँ, that is known to be as open hearth process. और मैंने बताया भी था यूट्यूब पर, प्लीज इसके एनिमेशन देखना, नहीं देखा तो आपका घाटा, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, देखा तो भी तेरा फायदा, तो भी मेरा कुछ नहीं जाता, ठीक है। आएगा तेरे पास, जाएगा तेरे पास, तो देख लेना, अच्छा लगेगा, आना ही चाहिए, जाना नहीं चाहिए। By the way next question क्या कहता है यहाँ पर? हाँ ये क्वेश्चन तो हम लोगों ने पढ़ा था ना, that is known to be as what. जल्दी से सॉल्व करते हैं, इसमें से मेरे ख्याल में तो कोई भी ऑप्शन नहीं था। जल्दी से सॉल्व करेंगे प्यारे दोस्त, option A B C D. चलिए अभी हम लोगों ने ये पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, आप लोगों को ये चीज याद होनी चाहिए। एक्सल लोड हम लोगों ने पढ़ा था, थंब रूल जिसको हम नाम दे रहे थे, और वो क्या पढ़ा था हम लोगों ने कि जितना भी हमारा एक्सल लोड आता था वो एक्सल लोड होता था 560 into sectional weight, into sectional weight of the rail. ये याद होगा आप लोगों को दोस्तों। तो इसमें से तो कोई भी ऑप्शन नहीं है, बट फिर भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है, ये एक्चुअली में प्रीवियस ईयर एई का क्वेश्चन है, तो अकॉर्डिंग टू मी 512 चल रहा है, वो दौड़ नहीं रहा, चल रहा है, तो इसीलिए मतलब ओरिजिनली तो 560 था, आप लोगों को याद रखना। और इसका नाम क्या था? इसका नाम होता था थंब रूल। क्या नाम देते थे हम इसको? हम इसको नाम देते थे थंब रूल का।
ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों को। अगला क्वेश्चन रटने का क्वेश्चन है पूरा का पूरा। आ, याद है आप लोगों को ये भाई क्या होता था, रेलवे जोन है और उसके हेडक्वार्टर है, तो अकॉर्डिंग टू मी इसका करेक्ट आंसर मैं डायरेक्ट ही बता देता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा प्यारे दोस्तों। इसका करेक्ट आंसर है N E R, northern Indian railways जो है, ईस्टर्न रेलवेज, वो हमारी कहाँ पर है, वो हमारी गोरखपुर में है। North eastern railways, north eastern railways का जो हमारा हेडक्वार्टर है that is in the Gorakhpur, that is 2 का ए बन रहा है। सिमिलरली ईस्टर्न रेलवे कैलकाटा में, यानी ए का बी बन रहा है, 1 का बी। उसके बाद प्यारे दोस्तों हमारे पास C S R, C S C R जो है सेंट्रल, वो है सिकंदराबाद, ऑब्वियसली बहुत फेमस है, 4, और इसमें अगर मैच करूँ तो ऑप्शन नंबर 2। अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने आपको पढ़ाया नहीं था लेकिन इस, ये मेरे कंटेंट में भी नहीं था। इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक छोटा सा क-, मैं आप लोगों से एडवाइस करना चाहूँगा कि आप लोग प्लीज़ रेलवे जोन्स के बारे में पता करके आइएगा। इंडिया के अंदर कितने रेलवे जोन हैं और आप लोगों को northern railway, eastern railway, southern railway और वेस्टर्न रेलवे, इन चारों के मेजर मेजर जो जोन्स आते हैं वो कहाँ लाए करते हैं, ये चीज़ आपको पता करनी है। मैं कल के लेक्चर में ये ले आऊँगा ताकि आपको भी समझ आ जाएगा, जोन्स के बारे में भी हम लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि SSC JE में 2 बारी क्वेश्चन आ चुका है इसका, ठीक है। तो टेंशन नहीं लो, मैं करवा दूंगा, बट मेरे करवाने से पहले शायद आप खुद कर लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए नहीं है, that was the last question I think so, नहीं है। चलो क्या कहता है अगला क्वेश्चन आप लोगों को, जल्दी से प्लीज इसको हम सॉल्व करते हैं। Width of the top portion of the flat footed rail is, top portion flat footed rail का कितना होता है? Option A, option B, option C, option number D. ये तो हम लोगों ने पढ़ा था प्यारे दोस्तों, फ्लैट फुटेड रेल का टॉप पोर्शन कितना होता है? फ्लैट फुटेड रेल, चले क्वेश्चन को करते हैं। एक मिनट, एक क्लास मुझे यही रोकनी पड़ सकती है, फिर भी मैं आप लोगों के साथ कंप्रोमाइज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, वो चीज़ आप थोड़ा सा गौर फरमाइएगा। क्लास यही रोकनी पड़ सकती है। लगभग लगभग हम लोगों ने देखा था 68.7 था कि 8 एम एम के आसपास था, ठीक है, तो 68.7 या 8 एम एम के पास था आई थिंक सो। तो मेरे ख्याल में option number A can be the correct answer of this question. Got it ना? ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो सकता है। आगे की मेरी बात आती है प्यारे दोस्तों, एक मिनट का सब्र करिएगा, एक मिनट का सब्र करिएगा, फिर हम लोग आते हैं। Guys time has been over, मेरे पास अभी भी मैसेज आया है एक्चुअली में, तो कोई बात नहीं, क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए, दो तीन क्वेश्चन और है, इससे ज़्यादा नहीं है, तो वो सब चल रहे हैं। अभी मैंने जो जो आप लोगों को कहा है वो आप लोगों को करना है, बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात लेडीज एंड जेंटलमैन, इसी तरह से डेली आप लोगों के क्वेश्चन होंगे, यानी जो भी आप लोग पढ़ते जा चुके हो वो आपको छोड़ना नहीं है, वो क्वेश्चन आप लोगों के चलते रहेंगे। डेली हम लोग 20 क्वेश्चन का टारगेट लेकर चलते हैं, डेली हम लोग यहाँ पर 20 क्वेश्चन का टारगेट लेकर चलेंगे और ये 20 क्वेश्चन जो है प्यारे दोस्तों आप लोगों को डेली सॉल्व करने हैं। इसका मतलब कि आप लोग जो भी डेली पढ़ रहे हो वो रिवाइज होता चले जाएगा, भूलोगे नहीं, कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। फिर न्यूमेरिकल की जहां तक बात है तो न्यूमेरिकल भी हम लोग साथ के साथ सॉल्व करते रहेंगे। जैसे आज हमने स्लीपर डेंसिटी का न्यूमेरिकल करा था, वैसे ही न्यूमेरिकल जहां आएगा न्यूमेरिकल भी सॉल्व करते जाएंगे। सो, अभी के लिए चलते हैं। और एक बात, अगर आपका कोई फ्रेंड या आप ही हमसे जुड़ना चाहते हैं SSC JE में, फुल कोर्स होता है, कंप्लीट स्ट्रेटेजी के साथ कंप्लीट पैकेज होता है वो, तो वहां पर पेमेंट करते टाइम एक कोड जरूर अप्लाई करना, NGLIVE, it will give you 10% discount on overall cost plus test series free हो जाती है इस कोड को लगाने से। टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों के लिए, किसी भी कैटेगरी में कोई आना चाहे ये कोड आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, that is my contact number nine five six zero nine six nine six four zero. Got it? तो इस नंबर पे कांटेक्ट करिए, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है तो I will be there to help you always. Now हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों को, जैसा कि बहुत ज़रूरी है। रिस्पॉन्स आएगा तो हमारा भी पढ़ना पढ़ाने का मन करता है, लेकिन फिर वही है कि आप दो दो दिन देखते हो, तीसरे दिन कहते हो इसकी वेटेज कम है तो नहीं पढ़ना, इट्स ओके। फिर आप डेली ये नहीं कह सकते हमें कि आप कंप्लीट करा दो। <laughs> तो response is directly proportional to the content as well as completion of the lectures. So please try to share it maximum as maximum you can. Now good night, bye.